हाई गाईज वेलकम बैक स्टुन अधर सेशन मैं आभावनोट लेकर आई हूं आपके लिए करंट अफेयर्स का एपिसोड नमबर 743 आज की तारीक है 10 अगस 2020 हमारे दो चानल है पिनाकल और फ्रेंटियर आएस और अगर अभी तक आपने इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि भूलिएगा साथी साथ इस बैल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके हमारी दोनों वेबसाइट सेसे सीजल पिनेकल डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा ये सेशन हर रोज सुबा चार बज इवैलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के कोशिन पूछे जाते हैं जिनका अंसर आपको कॉमेंट सेक्शन में जरूर करना है स्टार्ट करेंगे प्रिवियस क्विज के साथ आपका पहला क्वेस्टन था भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परी स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेस्टन के साथ संग लोक सेवा आयोग यूपी एसी का नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है तो इसका सही जवाब है आप्शन नमबर बी प्रदीब कुमार जोशी शिक्षा विद प्रोफेसर प्रदीब कुमार जोशी को संग लोग सेवा आयोग UPSC का नया अध्यक्ष निक्त किया गया है वे अर्विन सक्सेना का स्थान लेंगे जिन्होंने UPSC अध्यक्ष के रूप में अपना कारेकाल पूरा कर लिया है जोशी 36 गर तथा मध्य प्रदेश दोनों राज्यों के लोग सेवा आयोग के अध्यक्ष थे वे UPSC में एक सदस्य के रूप में मई 2015 में शामिल हुए थे UPSC के अध्यक्ष के रूप में उनका कारेकाल 12 मई 2021 तक रहेगा यहाँ एक रिविजन की बात करें तो CBSE के इनने अध्यक्ष है मनोज अहूजा अगला प्रशन है हिंद महसागर क्षेतर में कौन सा देश युनेसको से सुनामी के लिए तयार सुनामी रेडी देश का दरजा प्राप्त करने वाला पहला देश बन गया है युनेसको के इंटर गवर्मेंटल ओशियानो ग्राफिक कमिशन IOC से हिंद महसागर क्षेतर में सुनामी के लिए तयार सुनामी रेडी का दरजा प्राप्त करने वाला पहला देश भारत तथा पहला राज औरिशा बना है संयुक्त राष्टर शैक्षिनिक, विज्ञानिक और संस्कृतिक संग्टन युनेसको ने ओड़िशा के दो तट्ये गाउं में सुनामी का सामना करने के लिए उनकी समगर तयारी को ध्यान में रखते हुए उन्हें सुनामी के लिए तयार गाउं के रूप में मानेता दी ह ये दो गाउ वेंकेट रायपूर तथा नौलिया शाही है। अगला प्रशन है विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतराष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? विश्व के स्वदेशी अबादी के अधिकारों की सुरक्षा तथा प्रोत्साहन के उदेश्य से विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतराष्ट्र दिवस हर वर्श नौ अगस्त को मनाया जाता है? इस साल की थीम है COVID-19 और इंडिजीनियस पीपल्स रेजिलेंस। विश्व के स्वदेशी लोगों के अंतराष्ट्र दिवस की घोशना संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा 23 दिसंबर 1994 को की गई थी। यह तारीख 1982 में मानव अधिकारों की सुरक्षा तथा प्रोथसाहन के लिए उप आयोकी स्वदेशी अबादी पर गठित UN कारे समेती की पहली बैठक के दिन को चिनहित करती है। यह पर एक विक रिविजन की बात करें तो हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है तो इसका सही जवाब है 6 अगस्त और नागसा की दिवस कब मनाया जाता है 9 अगस्त अगला प्रशन है पुस्तक RAW और हिस्ट्री ऑफ इंडियास कोवर्ट ओपरेशन के लेखक कौन है तो इसक संस्था के भीतर वास्तव में क्या होता है इसकी जानकारी देती है रोके संस्थापक महान जासूस रामेश्वर नात काव थे इसके स्थापना 1968 में बढ़ती हुई खूफिया अवशक्ताओं जिनहें 1962 के भारत-चीन सीमा युद तथा 1965 के भारत-पाकिस्तान युद के दो को संतुष्ट करने के लिए की गई थी रोके प्रमुख है सामंत गोयल यहां पर एक कोई क्रिविजन की बात करें तो विशेश कोड डू विन पुस्तक किस ने लिखी है तो इसका सही जवाब है निरुपमा यादव अगला प्रशन है विद्यालियों में डिजिटल तथ गूगल क्लासरूम के लिए G-Suite का वित्रन करवाने हे तू गूगल इंडिया के साथ साजय दारी करने वाला भारत का पहला राज्य महराश्ट्र बना है महराश्ट्र सरकार ने गूगल के साथ साजय दारे की घोशना की है जो शिक्षा के कारेकरम प्रदान करेगा G Suite for Education, Google Classroom तथा Google Meet जैसे साधनों का प्रियोग करेगा इसके कारण 2.3 करोड छात्रों तथा शिक्षकों की तकनीक से मिश्रित शिक्षा कारेकरों मों तक पहुंच बनेगी जिसमें कक्षा की शिक्षा को ओनलाइन शिक्षा से जोड़ा जाएगा बात करें महाराष्ट्र की तो इसकी वर्ल्ड हेटे साइट्स में आता है अजंता लोरा केज, अलिफेंटा केज और विक्टोरियन गौथिक एन आर्ट डिको एंसेंबल्स मुंबई नाशनल पाक्स में आता है संजे गांधी नाशनल पाक, गोगेमल नाशनल पाक और टडोबा नाशनल पाक महाराष्ट्रा की कैपिटल है मुंबई, गवंडर है भगत सिंग कोशियारी और सीम है उदव ठाकरे अगला प्रशन है श्री लंका में 2020 के संसदिये चुनावों में किसने भारी जीत हासिल की है तो इसका सही जवाब है option number D महिंद्रा राजपक्षे श्री लंका की 16 संसद में 225 सदस्यों के निर्वाचन हेतु 5 अगस 2020 को संसदिये चुनाव हुए थे महिंद्रा राजपक्षे ने इन चुनावों में 145 सीटे जीत कर संसद में दो तीहाई पहुमत प्राप्त किया श्री लंका के पूर्व राश्च्र पति महिंद्रा राजपक्षे ने देश के नए प्रधानमंतरी पद की शपत ली इस दो तीहाई पहुमत से उन्हें वर्तन करने की शक्ति मिलेगी सजीत प्रेमदासा के नेत्रितव वाला समागी जन्बलवेगा 54 सीटों के साथ मुख्य विपक्षिदल के रूप में उभरा है पूर्व प्रधान मंत्री रानिल विक्रम सिंगे की युनाइटेट नाशनल पार्टी को मात्र एक सीट मिली है प् प्रधिने पूरा कोटे और करंसी है श्री लंकन रूपी अगला प्रशन है राष्ट्री स्वच्ता केंद्र का उध्गाटन किसने किया है तो इसका सई जवाब है आप्षिन नमबर सी नरेंद्र मोदी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने राज-घाड के नस्दीक श्थ महात्मा गांधी को समर्पित की ए गए इस केंद्र में लोगों को स्वच भारत मिशन की सफलता और स्वचता के फायदों के बारे में बताया जाएगा महात्मा गांदी को समर्पित राष्ट्री स्वच्ता केंदर की प्रधान मंत्री ने सबसे पहली घोशना 10 एप्रल 2017 को महात्मा गांदी के चमपारन सत्या ग्रह के 100 वर्ष पूरे होने के मौके पर की थी यह स्वच भारत मिशन पर एक परस पर समवा दात्मक इंटराक्टिव अनुभग केंदर होगा अगला प्रशन है Smart India Hackathon 2020 में किस संस्थान ने प्रतम पुरसकार जीता है तो इसका सही जवाब है Option No.C उन्नत प्रदियोगी की रक्षा संस्थान D.I.A.T. पूने उन्नत प्रदियोगी की रक्षा संस्थान Defense Institute of Advanced Technology पूने D.I.A.T. के अंतरगरत आने वाला एक स्वायत संघटन है D.I.A.T. Smart India Hackathon 2020 के प्रतम पुरसकार का विजेता बना है टीम को AI का उप्योग करके चहरे, अभिव्यक्ति और हाव भाव पहचान के लिए मध्यप्रदेश सरकार को दृष्टी नामक समधान प्रदान करने के लिए पुरसकार दिया गया है D.I.A.T. एक डीमड युनिवर्सिटी है जो रक्षा अनुसंधान तथा विकास मंतराले के अंतरगरत आता है Smart India Hackathon 2020 सौफ्ट वेर संसकरन के लिए 36 घंटे तक लगतार चलने वाली उतपाद निर्मान प्रतिस परदा है जिसका आयोजन मानव संसादन विकास मंतराले तथा अखिल भारतिय तकनीकी शिक्षा परिशत के द्वारा संयुक रूप से किया जाता है अगला प्रेशन है 20 वे न्यू योक भारतिय फिल्म होटसव में किस फिल्म डॉक्यूमेंटरी ने पुरसकार जीता है तो इसका सही जवाब है option number D, A और B दोनो यानि Sunrise और मूथन मलियालम फिल्म मूथन तथा राष्टे पुरसकार विजेता डॉक्यूमेंटरी Sunrise ने भारतिय अमेरिकी कला परिशद के दुवारा आयोजित 20 वे न्यू योक भारतिय फिल्म होटसव में पुरसकार जीते हैं इस मोहतसव का आयोजन एक वर्चुल कारेकरम के रूप में किया गया था जिसमें भारतिय फिल्म उध्योग की हस्तियां तथा पूरे भारत और अमेरिका से भाग लेने वाले पुरसकार विजेता शामिल हुए थे बीसवे NYFF के वर्चुल संसकरन में भारत की 45 कहानियों लगू फिल्मों तथा दोक्यूमेंटरी का प्रदर्शन किया गया था अगला प्रशन है किस भारतिय क्रिकेटर को विन ट्रेड फैंटिसी स्पोर्ट्स का वैश्विक ब्रैंड अम्बैसेडर नियुक्त किया गया है तो इसका सही जवाब है ऑप्शन अमबर डी दोनों A और B यानि सुरेश रैना और हर्मन प्रीत कौर भारत के मध्य करम बलेबाज सुरेश रैना तथा भारतिय महिला टीम की कप्तान हर्मन प्रीत कौर को विन ट्रेड फैंटिसी स्पोर्ट्स का वैश्विक ब्रैंड अम्बैसेडर नियुक्त किया गया है सुरेश रैना इस ब्रैंड से रननीतिक साज़दारी के रूप में भी जुड़े है विन ट्रेड फैंटिसी स्पोर्ट्स एक कालपनिक खेल मंच है जिसकी भारत तथा दुनिया के अन्य हिस्सों में अपचारिक शुरुवात 6 अगस्त 2020 को की गई थी उप्योग करता अगामी मैचों से वास्तवे खिलाडियों को लेकर अपनी खुद की टीम बना सकते हैं तथा उनके द्वारा मेदान पर किये गए प्रदर्शन के अधार पर पॉइंट प्राप्त करके अन्य प्रिशंसकों के साथ प्रतिस परधा कर सकते हैं वर्तमान में इस एप पर कालपनी क्रिकेट, फुटबॉल तथा बास्किटबॉल है यह उप्योग करताओं को रननीती बनाने तथा अपनी खेल ग्यान का प्रियोग करके पुरसकार प्राप्त करने का अफसर देता है यहाँ पर एक एक रिविजन की बात करें तो भारत ने 2021 के T20 विश्व कप के आयोजन का अधिकार बरकरार रखा है जबकि 2022 में इस वर्ष स्थगित कर दिये गए संसकरन का आयोजन आस्ट्रेलिया में किया जाएगा बात कर लेते हैं आज के सेशन के एक क्विक समरी की यूपी एसी के नए चेर्मेन कौन बने है प्रदीब कुमार जोशी युनेसको दुवारा किस देश को सुनामी रेडी घोशित किया गया है इंडिया को इंटरनाशनल डे ओफ वर्ल्ड इंडी जीनियस पीपल कब मनाया गया है अगस्त नौ को किस ने लिखी है यातिश यादव ने किस राज्य ने गूगल इंडिया के साथ डिजिटल एडूकेशन टूल्स इन स्कूल्स के लिए साज़धारी की है महराष्ट्र ने श्री लंका में 2020 पार्लेमेंटरी लेक्शन में कौन जीते हैं महिंद्रा राजपक्षे राष्ट्र स्वच्ता केंदर का उधगाटन किस ने किया है नरेंदर मोदी ने स्मार्ट इंडिया हैकतॉन में फर्स्ट प्राइस किसने जीता है डी आई एटी पूने ने ट्वेंटिएथ न्यू योक इंडियन फिल्म फेस्टिवल में फर्स्ट प्राइस किसे मिला है मूथन और सन्राइस को विन ट्रेड फैंटेसी स्पोर्ट्स के ग्लोबल ब्रैंड संग लोक सेवा आयोग यूपी ऐसी का नया अध्यक्ष किसे न्यूक्त किया गया है और आपका दूसरा क्वेस्टिन है विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतराश्ट्रे दीवस कब मनाया जाता है और अगर अभी तक आपने मारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके हमारी दोनों वेबसाइट ससी सीजल पिनेकल डॉट कॉम और बलजी धाकर डॉट कॉ को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा थैंक्यू सो मच